नमस्कार दोस्तो एक्ट्यूप्रेशर चिप्षा में मेरेडियन पॉइंट की लोकेशन ढूंड़ना एक बहुत ही आसान है केवल थोड़ा सा दिमाग लगाना है हमने कौन मीटर के बारे में बताया था पिछले वीडियो में आज हम सर्चा करेंगे की लोकेशन कैसे ढूंड में अब लार्ज इंटस्टाइन की बात करते हैं इस तरण में आज लार्ज इंटस्टाइन एक यांग मेरेडियन है इसलिए उपर से नीचे आ रहा है यानि उपर से अनर्जी लेकर के नीचे आ रहा है तब लार्ज इंटस्टाइन हमारी इंडेक्स फिंगर की नाखून की जड़ से शुरू होता है यह LI1 विंदू है अब हम जो आपको नोट्स देंगे उसमें आपको बताएंगे कि LI2 विंदू का है अगर वहाँ पर कोई ओर्गन से रिलेटिड बोन से रिलेटिड पहचान है तो ठीक है नहीं तो हम कौन मीटर की सहायता लेंगे अब यह जो हमारी अंगली का जोइन्ट है ठीक इसके साथ LI2 विंदू है लार्ज इंटेस्टाइन का टू विंदू अब यहाँ पर लोकेशन डूनने में कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए क्योंकि जोइन्ट का निशान है अब LI3 जो हम आपको नोट्स देंगे उसमें लिखा होगा LI2 से LI3 एक कुन की दूरी पर अब एक कुन की दूरी क्या होती है हमने पिछले वीडियो में बताया था इसमें भी बता देते हैं एक कुन कैसे मापते हैं ये एक कुन मीटर होता है जो की एक्यूप्रेशर हेल्थ केर सिस्टम की दुकान पर बहुती सस्ता आता है 20-25 रुप माप ले लेंगे हम इस क्रीज का माप लेंगे तो इसक्रीज का माप पने हमारे पास ये मीटर नहीं है तो घबराने की जरूरत नहीं है, इसकी कोई विशे जरूरत भी नहीं है, क्योंकि मैं भी अपने प्रक्टिस में इसका प्रियोग नहीं करता हूँ, अब इसको हम एक साधारन भासा में समझते हैं, कि एक अंगुली से थोड़ा सा बड़ा है, यानि एक अंगुठे के बराबर, आप देख प काम परेगा, अब LI2 से LI3 की एक कुन की दूरी है, अब एक अंगुठे की दूरी ले लेंगे हम, एक अंगुठे की दूरी लेंगे, तो ये हो गया LI3, अब LI3 से LI4 की एक कुन की दूरी, एक अंगुठा ले लिया, LI4 एक मोस्ट इंपोर्टेंट बिंदू है, जो की लार्ज इंटेस्टाइन का ओर्गन सोर्स बिंदू भी है, नाभी से लेकर सिर्टक की तमाम बिमारियों में इसका प्रियोग करते हैं, एक्टिप्रेसर चिकित्सक का ये पसंदीदा बिंदू ह होता है, जहां पर ये खाली जहना समाप्त होती है, हड़ी सुरू होती है, उससे ठीक पहले ये LI4 बिंदू है, अब LI5, अब इसमें कून मीटर की जरूत इसलिए नहीं पड़ेगी, हमने उसमें लिखा है on the wrist, यानि wrist के joint के उपर जहाई गड़ा बनता है, अब इसी लाइन को हम पकड़ते जाएंगे, जहां पर ये गड़ा बनता है, वहाँ पर LI5 बिंदू है, अब LI6 में कून मीटर की जरूत पड़ेगी, क्योंकि यहां तो गड़ा था, wrist का हमने गड़े की पहचान कर ली, अब LI6 की पहचान कैसे करें, LI6, लाइन को इसी को पकड़े रखेंगे, LI6 हम लिखेंगे, LI5 से तीन कून की दूरी के उपर, LI6, अब तीन कून, तीन अमूठा, एक, दो, और तीन, तीन अमूठा की दूरी पर इसी लाइन पर चलते जाएंगे, LI6, LI6 विंदू, तीन कून की दूरी के उपर है, अब तीन कून की दूरी में हमें तीन अमूठे की दूरी लेनी पड़ी, लेकिन इसका एक आसान तरीका है, तीन कून, चार अंगूल के बराबर होते हैं, हम माप करके देख लेते हैं, यह चार अंगूल की दूरी है, एक, दो, और तीन, यानि तीन अमूठा चार अंगूल की दूरी पर होता है, हम सीधा चार अंगूल ले लेंगे, जहां पर तीन कून की दूरी लिखी हो, वहाँ चार अंगूल ले लेंगे, आप देख पा रहे हैं ये चार अंगूल की दूरी पर ये हैं, अब ये तीन कून होगे यानि कून मीटर की भी जरूरत नहीं है एक कून मापना हो एक अंगूठे की दूरी के बराबर चार तीन कुन मापना हो चार अंगुठे की दूरी के उपर जहां पर डेड़ कुन लिखा हो वहां पर दो अंगुल की दूरी पर ये चार अंगुल की दूरी पर Li6 Meridian का बिंदू है मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि सारे बिंदू सभी 14 Meridian के बिंदू की लोकेशन इसी तरह से Human Body के उपर Original बिंदू समझाए जाएंगे आपको लोकेशन डोनने की कोई समस्या नहीं आएगी एक-एक बिंदू की घहराई में जाएंगे कौन सा बिंदू किस बिमारी में लिया जाता है कौन से बिंदू पर Pressure करना चाहिए कौन से बिंदू पर Star Magnet लगाने चाहिए हम तमाम इस पर विशयों पर चर्चा करेंगे यांग ओर्गन क्या होते हैं यीन ओर्गन क्या होते हैं फाइव एलिमेंट क्या है शिक्स की अनरजी क्या है तमाम पहलों पर हम गहराई से एक एक बिंदू की चर्चा करेंगे जो की पंदरा फरवरी 2020 से शुरू होने जा रहा है आप लोगों के अपार सने को देखते हुए बारा से पंदरा हजार रुपए तक वाला ये कोर्स मात्र पंदरा सो रुपए में आपके लिए करवाया जा रहा है आप सभी मित्रों से विंती निवेदन की जल से जल इस सुनहरे अवसर का फायदा उठाए और हमारे नीचे वीडियो में दिये गए लिंक पर संपर्ख करें धन्यवाद नमस्कार